आप सभी बच्चों को बहुत बहुत नमस्कार है। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जल्दी जल्दी थोड़ा सा इस छोटी छोटी वीडियो को देखा करो और थोड़ा इसको शेयर किया करो, लाइक किया करो यार, हैं? और थोड़ा सा चैनल को प्रमोट करो भाई, हैं? हम थे जिनके सहारे वो हुए ना हमारे, कैसे काम चलेगा। खैर, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ फिर मैं आया हूं और एक विश्वविद्यालय की बात कर लेते हैं, तक्षशिला, takshshila visvidhyalaya, इसकी बात हम कर लेते हैं। ये takshshila visvidhyalaya जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय था। ये भारत का कैसा था? तो भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रख लेना। पहला, यह जो विश्वविद्यालय है ये झेलम, प्रश्न कई बार पूछा जाता है, ये सिंधु और झेलम नदियों के बीच में स्थित है। पहला क्वेश्चन बन गया कि यह सिंधु वह झेलम नदियों के बीच है, नदियों के बीच। तो ये सिंधु और झेलम नदियों के बीच में स्थित था तक्षशिला, पहला है। इसे विद्या की रानी और राजकुमारों का कॉलेज भी कहा जाता था। दूसरा क्या आता है, इसे विद्या की रानी, विद्या की रानी और राजकुमारों का, राजकुमारों का कॉलेज भी कहा जाता है। तो इस तरह से इसे विद्या की रानी और राजकुमारों का कॉलेज भी कहते हैं, ये आपसे पूछा जा सकता है। यह भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। तो यहां ध्यान रखना। तीसरी बात कर लेते हैं, यह भारत का, भारत का प्राचीनतम, प्राचीनतम विश्वविद्यालय, क्योंकि अब तो ये विश्वविद्यालय पाकिस्तान में चला गया। आप जानते हैं तक्षशिला वर्तमान में कहां पर है, तो पाकिस्तान में था। लेकिन यह कहीं ना कहीं अगर देखा जाए, अगर हम प्राचीन भारत पढ़ते हैं तो यह भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। ठीक है सर, तो ये प्राचीनतम विश्वविद्यालय था, ये भी प्रश्न है। इस विश्वविद्यालय के द्वार, सुनते जाइए, इस विश्वविद्यालय के द्वार कहीं ना कहीं द्विजों के लिए खुले थे। द्विज किसे कहते थे? ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। इस विश्वविद्यालय के जो द्वार थे वो द्विजों के लिए खुले थे, ऐसा माना जाता है कि ये द्विज लोगों के लिए खुले हुए थे। इस बात को थोड़ा सा कहीं ना कहीं समझने का प्रयास करिएगा। हालांकि चंद्रगुप्त मौर्य को लेकर तमाम बातें की जाती हैं और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में तो रुद्रा मुद्रा राक्षस में ब्रशल तक कह दिया गया, निम्न कुल का कह दिया गया, लेकिन उसके बावजूद भी चाणक्य उसको लेकर आते हैं और उसको यहाँ शिक्षा दीक्षा मिलती है। तो यहाँ पर कई जगह ये आता है कि द्विजों के लिए, देखिए वैसे तो एंशिएंट पीरियड में ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के लिए ही शिक्षा का एक प्रकार से है। द्विज मतलब जिनको दूसरा जन्म है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना ना, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
एक प्रकार से यहाँ एक और चीज बात कर सकते हैं कि इसको यहाँ धम्मांतेवासी, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। द्विज में कौन आते थे? द्विज में ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, द्विज में आते थे। अब यहां पर एक क्वेश्चन बनता है धम्मांतेवासी। धम्मांतेवासी किसे कहते हैं? शुल्क मुक्त, यानी जो गरीब विद्यार्थी थे उनके लिए कक्षा भी यहां चलती थी, इसको धम्मांतेवासी कहते हैं। यानी यहां, यहां धम्मांतेवासी, धम्मांतेवासी, धम्मांतेवासी मतलब धर्म का काम, यानी कि गरीब बच्चों के लिए, गरीब बच्चों की निःशुल्क शिक्षा, निःशुल्क शिक्षा। तो इस प्रकार से गरीब बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा कब चलती थी? ए, शिक्षा ये रात्रि में कक्षा चलती थी। कब चलती थी? ये रात्रि, यानी गरीब बच्चों के लिए जो धम्मांतेवासी क्लासेस थी वो रात्रि में कक्षा चलती थी। यानी कहाँ चलती थी? रात्रि में कक्षा चलती थी। ठीक है सर, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। इसके बाद अगर बात करते हैं तो यहां पर एक क्वेश्चन और बन सकता है कि यहां शिक्षा प्रारंभ करने की आयु 16 वर्ष और शिक्षण शुल्क जो है 1000 कार्षापण था। यानी आयु कितनी है? 16 वर्ष है, थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो यहां शिक्षा प्राप्त करने की जो आयु थी, शिक्षा प्राप्त करने की आयु वो 16 वर्ष है। और मैंने कहा कि जो शुल्क है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रख लेना, शुल्क है वो 1000 कार्षापण है, 1000 कार्षापण। ये भी थोड़ा सा प्रश्न पूछा जा सकता है। एक और इंपॉर्टेंट बात है कि जो अश्वघोष, जो उस अश्वघोष एक बहुत बड़े विद्वान हुए, बुद्धिस्ट हुए, जिनको कनिष्क का राजकवि भी थे। अश्वघोष के अनुसार तक्षशिला में नेत्र की चिकित्सा होती थी। यानी अश्वघोष के अनुसार, अश्वघोष के अनुसार, अश्वघोष के अनुसार तक्षशिला में, तक्षशिला में नेत्र की चिकित्सा होती थी, नेत्र चिकित्सा, यानी नेत्र चिकित्सा होती थी। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रख लेना, ये भी आपसे प्रश्न बिल्कुल पूछा जा सकता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ वैदिक साहित्य के साथ साथ 18 शिल्पों की भी शिक्षा दी जाती थी, तो इस प्रकार से ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर 18 शिल्पों के यानी वैदिक साहित्य के साथ साथ यहाँ वैदिक साहित्य के साथ साथ, वैदिक साहित्य के साथ साथ अठारह शिल्पों की, अठारह शिल्पों की शिक्षा दी जाती थी, शिक्षा दी जाती थी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दी जाती थी। एक क्वेश्चन और बन सकता है, यहाँ धनुर्विद्या की भी शिक्षा है। किसकी शिक्षा है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ धनुर्विद्या, धनुर्विद्या की भी शिक्षा थी, शिक्षा दी जाती थी। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, धनुर्विद्या की शिक्षा भी दी जाती थी। ये भी प्रश्न आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। मेरा ये कहने का मतलब है कि यहाँ पर धनुर्विद्या की शिक्षा है, वैदिक साहित्य की शिक्षा है, नेत्र चिकित्सा है, और कहीं ना कहीं इस प्रकार से जो है चिकित्सा शास्त्र, नहीं चिकित्सा मतलब चिकित्सा शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र विषय की भी शिक्षा दी जाती थी, शिक्षा दी जाती थी। यानी एक प्रकार से कहीं ना कहीं एक प्रकार से देखा जाए तो चिकित्सा शास्त्र पर भी यहाँ पर काम हो रहा है। आपको अच्छी तरह ये बात मालूम है कि बाल रोग विशेषज्ञ जो जीवक था उसने यहाँ पर ही शिक्षा प्राप्त की थी। यानी बाल रोग, बाल रोग विशेषज्ञ, विशेषज्ञ जीवक, आपका नाम याद है ना, मैं जीवक पर क्लास लेके आऊंगा। जीवक, बाल रोग विशेषज्ञ जीवक ने यहीं पर शिक्षा प्राप्त की, यहीं पर शिक्षा प्राप्त की है। यह भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि बाल रोग विशेषज्ञ जो जीवक है वो यहीं पर शिक्षा प्राप्त करते हैं। यहाँ के कुछ अन्य विद्यार्थियों की बात करें तो कौशल नरेश प्रसेनजीत की बात कर सकते हैं। तो कौशल नरेश प्रसेनजीत की बात करते हैं, काशी का राजकुमार ब्रह्मदत्त की बात कर सकते हैं। ऐसे बड़े बड़े महारथियों ने, यानी यहाँ पर अन्य यहाँ के प्रमुख विद्यार्थी, तो प्रमुख विद्यार्थियों की बात अगर करें, प्रमुख विद्यार्थियों में कौन-कौन थे, तो कौशल नरेश, कौशल नरेश प्रसेनजीत, प्रसेनजीत थे। और कौन थे, तो मैंने अभी कहा काशी, काशी राजकुमार, राजकुमार ब्रह्मदत्त, ब्रह्मदत्त भी था। तीसरा मैंने अभी कहा जीवक ने भी यहीं पर शिक्षा प्राप्त की है। चौथा चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य की शिक्षा कहाँ हो रही है, यानी यहाँ के जो कहीं ना कहीं प्रमुख आज एक तरह से विद्यार्थी रहे, ये सब लोग यहाँ पर शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। मेरा ये कहने का मतलब है, तो इस प्रकार से देखें तो बिल्कुल ठीक कहा आपने।
बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर मेरा कहने मतलब कि इस तरह के लोग जो है यहाँ पर शिक्षा, जीवक जैसे लोग, चरक जैसे लोग यहाँ पर शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, पाणिनि जैसे लोग कहीं ना कहीं शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। तो यहाँ पर चरक की बात कर सकते हैं, चरक भी शिक्षा प्राप्त करते हैं, पाणिनि जैसे लोग यहाँ पर शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि यहाँ पर इस तरह के बहुत से कहीं ना कहीं विद्वान लोगों ने यहाँ पर शिक्षा प्राप्त की है, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। क्लियर है? यहाँ पर कह सकते हैं कि कौटिल्य हैं, चाहे चरक हैं, चाहे विष्णु शर्मा हैं, यहाँ के एक प्रकार से बहुत बड़े आचार्य हुए। जैसे मैंने अभी कहा कि यहाँ के, ये तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया कि भाई प्रसेनजीत, काशी, ब्रह्मदत्त, जीवक, चंद्रगुप्त मौर्य, चरक, पाणिनि आदि लिख दीजिए, और भी लोग थे। यहाँ के प्रसिद्ध आचार्यों की बात करें तो प्रसिद्ध आचार्य की बात अगर करते हैं, प्रसिद्ध आचार्य, तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि कहीं ना कहीं चाणक्य ही हैं। चाणक्य यहाँ के प्रसिद्ध आचार्य थे। और कहीं ना कहीं यहाँ के प्रसिद्ध आचार्यों की बात अगर करते हैं तो स्वाभाविक रूप से यहाँ पर एक तरह से देखा जाए तो चरक भी बाद में यहाँ पर आचार्य बने। इसके बाद अगर देखते हैं तो पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा भी यहाँ पर आचार्य थे। तो चाणक्य हैं, चरक हैं, चरक भी बाद में यहीं पर आचार्य बन जाते हैं। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। शिष्य भी थे यहाँ पर, पढ़ते भी थे। और पंचतंत्र के लेखक, पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा। तो ये जितने भी लोग थे इस प्रकार से कहीं ना कहीं मैंने अभी कहा यहाँ के प्रसिद्ध आचार्य, लेकिन यहाँ के जो प्रसिद्ध आचार्यों में थे वो चाणक्य एक बहुत प्रसिद्ध आचार्य थे, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। ठीक है ना। यहाँ पर इतनी चीजों को कहीं ना कहीं यहाँ पर आप लोगों को जानना है, ये ध्यान रखना। जो विद्यार्थी शुल्क देकर कहीं ना कहीं पढ़ा करते थे उनको आचार्य भागदायक कहा जाता था। आचार्य भागदायक यानी आचार्य, आचार्य भागदायक, भागदायक उन्हें कहा जाता था, उन्हें कहा जाता था जो शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते थे, शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते थे, शिक्षा प्राप्त करते थे। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रख लेना, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और आचार्य भागदायक जो शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते थे, इनकी शिक्षा, इनकी शिक्षा दिन में होती थी। ये थोड़ा ध्यान रखना, दिन में, दिन में होती थी। इनकी शिक्षा कब होती थी? दिन में होती थी। और जो फ्री वाले होते थे उनकी शिक्षा रात्रि में हुआ करती थी। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नंद और मौर्य युग में यह एक बहुत बड़ा शिक्षा का केंद्र था, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो स्वाभाविक रूप से अगर देखें तो नंद और मौर्य काल में, मौर्य काल में, मौर्य काल में तक्षशिला, तक्षशिला शिक्षा का शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। यानी ये एक तरह से देखा जाए तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि एक तरह से मौर्यों के समय में और नंदों के शासनकाल में यह शिक्षा, यह एक शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र रहा है। ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर चीजें थोड़ी सी पूछी जा सकती, जैसे वररुचि हैं, पतंजलि हैं, इस प्रकार से जो है यहाँ पर पूछा है वररुचि, पतंजलि, इन लोगों का भी नाम इस takshshila visvidhyalaya में आता है कि वररुचि हैं, वसुबंधु हैं, वररुचि हैं, तक्ष कहीं ना कहीं पतंजलि हैं, ये भी इस कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय से जुड़े हुए थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। मौर्य युग में थोड़ा सा ध्यान रखना, मौर्य युग में, मौर्य युग में यहाँ के, यहाँ के आचार्यों को, आचार्यों को वेतन राज्य की तरफ से मिलता था, राज्य की तरफ से मिलता था। यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि राज्य की तरफ से यहाँ कहीं ना कहीं वेतन जो है आचार्यों को दिया जा रहा है। इस प्रकार से अर्थशास्त्र में इसे पूजा वेतन की संज्ञा दी गई है। किसकी संज्ञा दी गई है? पूजा वेतन की संज्ञा दी गई है। यानी जो आचार्यों को वेतन दिया जाता था उसे अर्थशास्त्र में, अर्थशास्त्र में पूजा वेतन की संज्ञा दी गई है, पूजा वेतन। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, इस तरह से कहीं ना कहीं पूजा वेतन कहा गया है, कहा गया है। मैंने अभी कहा ना कि उस समय के बड़े-बड़े जो विद्वान थे वो किसी ना किसी रूप में तक्षशिला से जुड़े थे, क्योंकि अभी नालंदा का प्रादुर्भाव हो नहीं पाया है, इसीलिए मैंने अभी कहा है चाहे वसुबंधु हो, चाहे वररुचि हो, चाहे पतंजलि हो, इस प्रकार से ये लोग भी कहीं ना कहीं takshshila visvidhyalaya से जुड़े हुए थे। ये प्रश्न आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। जैसे मैंने अभी कहा, चाहे वसुबंधु की बात कर लें, वसुबंधु की बात कर लें जो बहुत बड़े विद्वान हुए, बौद्ध विद्वान, चाहे वररुचि की बात कर लें, वररुचि, और चाहे पतंजलि, पतंजलि, इनका भी संबंध, इन तीनों का भी संबंध किसी ना किसी रूप में तक्षशिला, takshshila visvidhyalaya, विश्वविद्यालय से था। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। क्लियर है? तो इस तरह से takshshila visvidhyalaya पर आज जो एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आपको दिया। ऐसे छोटे-छोटे वीडियो मैं आप लोगों को लेते, लेकर आऊंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।